गाइस अपने घर पर कैसे आप WiFi Modem Setup कर सकते हो, इस वीडियो में कंप्लीट आपको पता चलेगा और स्टेप बाय स्टेप मैं इसको कॉन्फ़िगर करके दिखाऊंगा, इसको एक्सेस कैसे करना है, पूरी डिटेल्स। बिल्कुल बिगनर है, एक नया WiFi Modem कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं आप अपनी कंपनी के लिए, अपने घर पे जो है, और उसको एक्सेस कैसे कर सकते हैं, अपने WiFi का पासवर्ड कैसे बदल सकते हैं, प्लस नई नई एस एस I D कैसे क्रिएट कर सकते हैं। मतलब एक WiFi Modem आप कंप्लीट configuration जानना चाहते हैं ना, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना एंड लाइक जरूर करके जाना अगर वीडियो पसंद आता है तो। इस प्रोडक्ट को ओपन कर लेते हैं। ऑलरेडी मैंने इसका अनबॉक्सिंग वीडियो डाल दिया था, तो प्रोडक्ट को ओपन कर लेते हैं और फटाफट इसको कनेक्ट करते हैं अपने लैपटॉप से और इसको बताते हैं कि क्या-क्या इसके अंदर हमें कैसे यूज़ करना है। तो चलिए फटाफट इसको कनेक्ट करते हैं, setup कर लेते हैं। setup करना भी मैं बताऊंगा कैसे करना है, तो कहीं पे भी स्किप मत करना वीडियो को। तो बॉक्स के अंदर से आपको कुछ एसेसरीज मिल जाएगी जिसको जरूर यूज़ करना है। सबसे पहले आपको अपना मॉडम बाहर निकाल लेना है। मॉडम का डिज़ाइन और सब कुछ मैंने बता दिया है। ये डुअल एंटीना इसके साथ मिल जाता है, तो फ्रिक्वेंसी काफ़ी अच्छी इसमें आपको यूज़ करने को मिल जाएगा। डेफिनेटली काफ़ी अच्छे से आपको ये समझ में आएगा। मैं इसको साइड में रख देता हूँ। सबसे बड़ी अच्छी बात है कि इसके अंदर जो लैन केबल मिल जाती है, इसको ज़रूर आपको यूज़ करना है, क्योंकि इसी के थ्रू मैं कॉन्फ़िगर करूँगा, क्योंकि WiFi स्टार्टिंग में इसका क्या है यूज़र आईडी पासवर्ड मुझे नहीं पता, तो बिल्कुल अननोन है, तो भी मैं एक लगभग में एक मीटर की केबल मिल जाती है और इसी के थ्रू मैं इसको कॉन्फ़िगर करूँगा। तो इसको भी मैं साइड में रखता हूँ। अभी मुझे एक और चाहिए होगा, वो तो टेलीफोन वायर दिया हुआ है, तो टेलीफोन वायर मुझे इसका एडॉप्टर मैं शायद बाहर रख दिया हूँ। सो लेट मी चेक। हाँ, मेरा एडॉप्टर यहाँ पर मैंने इसका रख दिया था, तो ये अडॉप्टर इसके साथ चाहिए होगा जिसके थ्रू आप इसको पावर सप्लाई दोगे। तो चलो इसको भी मैं फटाफट ओपन कर लेता हूँ। ये मैंने बस प्रैक्टिकल पर्पज़ से आप लोगों को दिखाने के लिए मंगाया है। बहुत सारे लोगों का डिमांड आ रहा था कि WiFi configuration कैसे करना है, और जब networking पढ़ाया जाता है तो उसमें WiFi Modem की डिमांड होती है सिक्योरिटी पेनेट्रेशन के लिए, तो सारी चीज़ें मैं बताऊँगा। फिलहाल ये चीज़ मैंने ओपन कर दिया। अब इसको फटाफट पावर सप्लाई दे देते हैं। पावर पे हमें एक पावर एलईडी इंडिकेट करते हुए मिल जाएगा, तो बस हमारा काम हो गया। इतना करने के बाद मुझे ये जो लैन केबल है ना, अगर मैं इसको पास से दिखाऊं तो यहाँ पे चार पोर्ट दिया हुआ है, प्लस एक पोर्ट यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये जो टेलीफोन लाइन या एडीएसएल लाइन है, ये जो मेन लाइन आपकी आती है ब्रॉडबैंड या इंटरनेट कनेक्शन के लिए जो आईएसपी से मिलती है, वो आप यहाँ पे लगा देंगे। और एक स्प्लिटर भी यहाँ पर, आ, इस स्प्लिटर का कैसे इस्तेमाल करना है मैं आपको बताता हूँ। प्रॉपर तरीके से पूरा setup मैं दिखा देता हूँ। देखिए ADSL स्प्लिटर है। आपको ये जो केबल मिलेगी ना, इसको देखो यहाँ पे दो ऑप्शन है, इसमें आपको कनेक्ट कर देना है। ओके, एक और केबल है यहाँ पे, इसमें आपको इधर से कनेक्ट कर देना है। अब ये दो केबल यहाँ पे क्यों है, जो मेन केबल आएगी ना, वो मेन लाइन जो मतलब कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आपको देगा, वो आपको यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। यहाँ से कनेक्ट करने के बाद एक ये केबल आपको अपने मॉडेम पर कनेक्ट कर देना है, मतलब बस यही setup करना होता है। उसके बाद इसको एक्सेस कैसे करना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ अपना ये adapter, LAN port, LAN cable, जो कि यहाँ पे LAN four, LAN three, LAN two, LAN one, यानी चार एडॉप्टर, चार पोर्ट दिया हुआ है। आप चार कंप्यूटर इससे कनेक्ट कर सकते हो। तो पोर्ट वन पे मैं कनेक्ट कर देता हूँ और अभी नई केबल है तो काफ़ी अच्छे से कनेक्ट हो जाएगा। बाकी इसका कोई यूज़ नहीं है अभी, और इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। हो जाने के बाद आपको क्या करना है, इसको कनेक्ट करना है। तो मैं थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे ले लेता हूँ। ओके ओके डन। अब ये हो जाने के बाद मैं इसको यहाँ पे साइड में रख देता हूँ। पावर सप्लाई सब कुछ मैंने दे ही दिया है, इसका WIFI भी यहाँ पे ऑन दिखा रहा है, बाकी सारी चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे मुझे इसको अपने लैपटॉप पर कनेक्ट कर देना है, तो मैं लैपटॉप पर इसको कनेक्ट कर देता हूँ। फाइनली तो मैंने लैपटॉप पर कनेक्ट कर दिया अपने, और लैपटॉप के लैन पोर्ट से कनेक्ट करना है, कोई और इधर उधर से नहीं कुछ ऑप्शन देखना है आपको, बस लैन पोर्ट से कनेक्ट कर देना, बाकी काम हो जाएगा। तो मेरे पे अभी इंटरनेट यूज़ नहीं होता है इस लैपटॉप पर, ये पर्सनल लैपटॉप के लिए मैंने अपना मैकबुक अलग रखा हुआ है। तो मैं यहाँ पे जो भी चीज़ें दिखा रहा हूँ वो मेरा पर्सनल लैपटॉप नहीं, आपको कभी भी जो भी आईपी की डिटेल है, मैक एड्रेस है, ये सब चीज़ें आपको किसी और को नहीं दिखाना चाहिए, तो बिल्कुल भी नहीं शेयर करना चाहिए। चलिए यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ कैसे कैसे क्या करना है। स्क्रीन पर लेकर चलते हैं आपको और दिखाते हैं कि क्या setup करना है। configuration आपको समझ में आ गया, नहीं समझ में आया तो एक बार वीडियो को रिवाइज कर लेना या दोबारा से देख लेना। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। ब्राउज़र मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ अपना गूगल क्रोम का, और इसको इनकॉग्निटो मोड पे मैं रख लेता हूँ। ओके, इनकॉग्निटो मोड पे कर देने से क्या होगा कि मैं एक सेफ ब्राउजिंग कर ले रहा हूँ। अब यहाँ पे हमारे कंप्यूटर को क्या आईपी मिली है, कैसे हमें इस मॉडम को एक्सेस करना है, कुछ नहीं पता। इसका यूज़र नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, नहीं पता। अक्सर जब भी आप ये यूज़र नेम या ये जो भी बाई करते हो, इसके पीछे आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा होता है। तो इस डिटेल्स के साथ इसको एक्सेस करने वाला हूँ, T P link modem dot net. Okay, तो यहाँ पीछे पूरी डिटेल्स दिया हुआ, उसके थ्रू आपको करना है। तो मैं H T T P link modem dot net enter कर देता हूँ और देखो इस तरीके से यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड ये मांगेगा। इजली यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड मुझे पता है, तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम दे देता हूँ एडमिन, और पासवर्ड जो भी है इसका बाय डिफ़ॉल्ट एडमिन दे देता हूँ। जैसे मैं लॉगिन करूँगा यहाँ पे TP link, thanks for choosing TP link A D S L two plus router modem, please click next button to enter the first time configuration wizard. Okay, तो यहाँ पे मुझे नेक्स्ट करना है, फर्स्ट टाइम मैं configuration कर रहा हूँ, एंड then ये बोल रहा है टाइम एंड डिटेल्स को सेट करने के लिए। तो मैं यहाँ पे फटाफट अपना जो भी लोकेशन है सेट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर एक्चुअली है भी कि नहीं है, तो लेट मी चेक।
सो, कहाँ कहाँ का दिया, 5:30 मेरा मतलब कि IST है, 5:30 यहाँ पे दिया हुआ है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। टाइम जोन सेलेक्ट करने के बाद फाइनली आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ डिटेल्स आपसे पूछेगा, जैसे कंट्री, तो कंट्री मैं यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ। बिल्कुल न्यू मॉडम आपको पता चल रहा है। ISP मैं यहाँ पे क्या दे रहा हूँ, BSNL है, MTNL है, एयरटेल है, रिलायंस है, टाटा है, कनेक्ट है, ये सारी चीज़ें। तो फिलहाल अभी मेरा कोई ISP नहीं है, तो अभी यहाँ पे कोई तो कोई देना ही देना है, तो बाय डिफ़ॉल्ट BSNL है, वही मैं रहने देता हूँ। ISP connection type PoE है, स्टैटिक IP एड्रेस है, डायनेमिक IP एड्रेस है, ब्रिज मोड है, तो जो भी आपका है यहाँ पे आप दे देंगे। तो सिंपल मैं यहाँ पे एक डायनेमिक IP तो नहीं देना है, एंड स्टैटिक IP मैं अगर यहाँ पे दे देता हूँ तो यहाँ पे मुझे VPI, VCI, ये जो ID होती है ना, ये आपको इंटरनेट ओनर से जब आप ISP से कनेक्शन लेते हो तो ये सब डिटेल मिलती है, जो भी स्टैटिक IP आप बाई करे रहते हो। अगर आप यहाँ पे एक मतलब कि डायनेमिक IP दे देते हो तो ऑटोमेटिक ये IP अपने लिए सेट कर लेगा जो भी, और उसके आगे आप VPI, VCI, ये VPI और VCI जो डिटेल होती है ना, ये ISP से मिलेगा और वही नंबर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, इसी रेंज में आपको मिलेगा। एंड then यहाँ पे कनेक्शन टाइप दे दिया हुआ है, bridge IP LLC, VC max LLC, VC max, ये सब दिया हुआ है, राउटर और ये सब चीज़ें। तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो है उसी पर रहने देना, उसमें कोई चेंजेस नहीं करना है। और क्यों ना हम यहाँ पे एक मैनुअल IP ले लें, तो मैनुअल IP ले लेने से हमें ये होगा कि हम इसकी IP अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टेन जीरो जीरो टेन कर देता हूँ इसकी IP, या टेन जीरो जीरो वन कर देता हूँ। एंड then यहाँ पे सबनेट मास्क 255000 कर देता हूँ। एक गेटवे मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। IP, चलो IP मैं 10 कर देता हूँ और गेटवे मैं कर दूंगा 10001, तो 10001, ओके। इतना करने के बाद फाइनली आपको नेक्स्ट कर देना, बस, बाकी कुछ नहीं। अब यहाँ पे activate and deactivate, access point आपको डी एक्टिवेट करना है या डीएक्टिवेट करना है, तो ठीक है मैं एक्सेस पॉइंट एक्टिवेट कर देता हूँ, मतलब कि WIFI के लिए। तो मैं यहाँ पे WIFI नेम दे देता हूँ सीखो लाइव, एंड ये yes W P A two P S K and W E P sixty four bit का इंक्रिप्शन है, W P A two P S K के साथ W P A two P S K का भी, मतलब काफ़ी एडवांस सारी सिक्योरिटी को ये सपोर्ट कर रहा है। और डब्ल्यू ई पी का एक एडवांस इंक्रिप्शन 128 बिट पर भी है, तो मुझे यही चाहिए था, काफ़ी सिक्योर है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ जो भी है। तो W P A two P S K default अभी रहने देते हैं, बाकी सिक्योरिटी को समझाना पड़ेगा। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मैं एक ट्यूटोरियल आपको बनाकर दे दूंगा, आपको थोड़ा सा तो मतलब समझना है डेप्थ में, तो एक साथ सारी चीज़ें नहीं बताई जा सकती, तो एक एक सिक्योरिटी को मैं अगर बताऊंगा तो सिक्योरिटी पर बना दूंगा अलग से वीडियो। तो अभी setup कर लेते हैं, ये भी सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे इंक्रिप्शन AES और TKIP दिया हुआ है। देखो अगर आपके पास मोबाइल नया है, जैसे ये मेरा आईफोन 12 है, अगर मैं इसको कनेक्ट करता हूँ तो AES चलेगा। लेकिन अगर मैं पुराना एंड्रॉयड फ़ोन, जो कि देख सकते हो स्क्रीन भी टूटी है, अगर ये मैं यूज़ करूँगा तो ये शायद AES इंक्रिप्शन यानी कि एडवांस इंक्रिप्शन सिस्टम को सपोर्ट ना करे।
जब ये सपोर्ट ही नहीं करेगा तो ये WIFI सिग्नल डिस्कनेक्ट होता रहेगा, प्रॉपर तरीके से ये कनेक्ट नहीं कर पाएगा। तो बेस्ट है कि आप टेम्परेरी की बेस्ड ऑथेंटिकेशन ले लो, TKIP। जब TKIP आप ले लेंगे तो ये प्रॉब्लम करेगा, ये इसको जिस लेवल पे ये है इसको सिक्योरिटी नहीं मिल पाएगी, अब तो प्रॉब्लम हो गई। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन दिया हुआ है, TKIP and AES, आप ये ले लो, आपकी दोनों डिवाइस प्रॉपर काम करेगी। और यहाँ पे एक पासवर्ड असाइन कर दो, तो पासवर्ड यहाँ पे मैं दे देता हूँ हेलो हेलो, ओके, दो बार हेलो हेलो पासवर्ड मैं दे देता हूँ, हेलो हेलो वन कर दिया, ओके। एंड अब यहाँ पे मुझे नेक्स्ट कर देना है। Finally quick start complete, save and exit कर देना है। फाइनली आपका हो गया। Save the current time about ten second, please wait a moment, दस सेकेंड का समय लेगा और ये configuration डन। आपके सामने ये TP-Link का डिटेल आ गया। हमारे सिस्टम की जो I P one nine two one six eight one dot one है और यहाँ पे देख सकते हो वैन यानी कि WIFI के थ्रू कोई डिवाइस यहाँ पे कनेक्ट नहीं है, कुछ डिटेल्स नहीं आ रही है। एंड इसका डिटेल्स अभी यहाँ पे ADSL से भी रिलेटेड नहीं है, फर्मवेयर की डिटेल है। प्लस यहाँ पे आपको इसका मैक एड्रेस की डिटेल मिल जाता है, स्टैटिक लॉग डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। ये थोड़े समय पर रिफ्रेश होता रहेगा, ये नॉर्मल स्टेटस है। अगर आप यहाँ पे बात करेंगे क्विक स्टार्ट के, तो क्विक स्टार्ट में यहाँ पे रन विजार्ड आ जाएगा। इंटरफेस setup के बारे में मैंने आपको बता दिया है, स्टैटिक आईपी ये सब कैसे क्या करना है। आईपी वर्जन फोर सेलेक्ट कर लिया मैंने स्टैटिक आईपी के लिए, ये आप दे सकते हैं। लैन और वायरलेस की सिक्योरिटी के लिए आप यहाँ से वायरलेस सिक्योरिटी को चेंज कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आपकी WIFI जो सिग्नल है एक्टिवेट है। अगर मैं WIFI के बारे में दिखाऊं तो अपने फ़ोन पर प्रॉपर तरीके से मेरा सिग्नल आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेट मी चेक। तो मैं यहाँ से अगर दिखाऊं, वैसे मैंने एयरप्लेन मोड पर रखा हुआ है, बट यहाँ पर सीखो लाइव आ रहा है, ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो सीखो लाइव करके यहाँ पे मुझे मिल गया। और मैंने जैसे इस पे कनेक्ट करने के लिए किया और मैं यहाँ पे पासवर्ड हेलो हेलो और वन लिख के कनेक्ट कर देता हूँ, ये हमारा हो जाएगा। अभी कनेक्ट नहीं हुआ, कनेक्ट हो गया, ओके, कनेक्ट हो गया प्रॉपर तरीके से। अब अगर मैं स्टेटस में आकर दिखाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये मेरा फ़ोन का डिटेल्स दिखा रहा है, जो कि टेन जीरो जीरो टेन, सॉरी अभी यहाँ पे WIFI डिवाइस इंफॉर्मेशन में मैं देखता हूँ तो डिवाइस इंफॉर्मेशन यहाँ पे कुछ है, स्टैटिक आईपी क्या है, कैसे है, वैन डिटेल में तो one ID and MAC address इसका दिया, करंट कनेक्टेड वायरलेस डिवाइस एक एक दिखा रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो WIFI का स्टेटस है, एक डिवाइस है उसका मैक एड्रेस दिखा रहा है, तो ये इस डिवाइस का है। अगर मैं रिफ्रेश करूँ यहाँ से और इसको डिस्कनेक्ट कर दूँ तो ये यहाँ से हट जाएगा, जैसे मैंने ऑफ कर दिया एंड अभी देखो यहाँ पे ये अभी डिस्कनेक्ट नहीं हुआ है, कीप WIFI या डिस्कनेक्ट, ओके डिस्कनेक्ट हो गया। नाउ यू कैन सी अभी पूरी डिटेल्स हट गई। तो ये आपका प्रॉपर कॉन्फ़िगर हो गया। अब इंटरनेट भी चलेगा, कोई इशू नहीं है, बस यही setup करना होता है और बहुत आसानी से आप चला पाते हो। बाकी इसके एडवांस सिस्टम पे क्या है, ये फर्मवेयर क्या होता है, एसपीआई क्या होता है, क्वालिटी ऑफ सर्विस का इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, QoS का है, VLAN का है, ADSL का है, VLAN वगैरह भी मतलब इसमें बना सकते हैं, activate VLAN, define VLAN group, मतलब काफ़ी अच्छा है। मतलब एक मॉडम से मैं काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को लैब करके दिखा सकता हूँ, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वीडियो शूट कर सकता हूँ, ये सारी चीज़ें। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सीरीज़ आने वाली है। WiFi मॉडम का setup मैंने आपको बता दिया, बिल्कुल डरना नहीं है। एक नया मॉडम आपको कंपनी में मिलता है कहीं पर भी, तो बहुत आसानी से आप इसको setup कर सकते हो, कन्फिगर कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दिया। एज़ पर योर नीड आप इसके अंदर और भी सेटिंग कर सकते हैं। अब लास्ट ऑप्शन, आपको क्या इस मॉडम के बारे में जानकारी चाहिए थी, आप किस सब्जेक्ट के बारे में मतलब क्या कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं, मैक सिक्योरिटी फिल्टरिंग, कुछ भी अगर आपके पास कोई डाउट है तो बिल्कुल कमेंट करके पूछेंगे, बाकी हम लोग बात करेंगे। जब भी आप इस मॉडम को कनेक्ट करिए ना, तो इसका सबसे पहले जो डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम पासवर्ड है ये सब बदल दो आप। तो मैं यहाँ पे अगर दिखा दूँ एडवांस setup में शायद नहीं, एक्सेस मैनेजमेंट में होता है, और यहाँ पे देखो दिया हुआ है इसका डिटेल, और कहीं ना कहीं ये ACL है, और देखता हूँ मैं, सॉरी यहाँ पे नहीं है, ठीक है आ जाते हैं setup पे, इसमें भी नहीं है, मेंटेनेंस में आ जाते हैं। ओके, मेंटेनेंस के अंदर यहाँ पे आपको मिल जाता है, बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम नहीं बदल सकते, बट आप इसका पासवर्ड यहाँ पे सेट कर सकते हो। पासवर्ड के लिए कोई एडवांस जो किसी को नहीं बताना है, ताकि इस मॉडम को कोई एक्सेस ना कर पाए, और बहुत आसानी से आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। बस यही है। बाकी अगर आप एक बार इसको लैन केबल से कॉन्फ़िगर कर लीजिए, अपना WIFI वगैरह आपने देख ही लिया, और जब मैं इसका WIFI कनेक्ट कर लेता हूँ ना दोबारा, जैसे ये मैंने कनेक्ट कर दिया, तो मैं इसके अंदर भी इसको कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ। अब WIFI का जो इसका configuration मतलब कि आईपी था शायद one nine two dot one six eight, keep WiFi connection one nine two dot one one six eight dot, और लेट मी चेक स्टेटस के अंदर दिखा रहा था, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से लैन के लिए है और वैन के लिए हाँ क्या है, no idea. So let me check one nine two one six eight one dot one, okay तो one dot one, okay one dot one करने के बाद एंटर किया, और अभी भी यहाँ पे कुछ नहीं दिखा रहा है। गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं। One nine two dot one six eight dot zero dot sorry one dot one enter कर दिया, ओके, एंटर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें भी लॉगिन डिटेल मांग रहा है, जो भी मैंने यहाँ पे WIFI से कनेक्ट करा हुआ है। बस एक बार कनेक्ट हो जाने के बाद अपना लॉगिन कर लीजिए, क्योंकि मेरा एडमिन यूज़र नेम है तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ एडमिन, एंड इसका जो पासवर्ड है वो भी है एडमिन, तो मैंने एडमिन दे दिया। अब ये देखो मॉडम यहाँ पर भी लॉगिन हो जाता है। मैं थोड़ा सा इसको पास से आप लोगों को दिखा दूँ, ये ओके, आई थिंक आपको दिख रहा होगा। सो थोड़ा सा इसका ब्राइटनेस मैं डाउन कर दूं, अभी दिखेगा, आप देख सकते हो। बहुत आसानी से आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। जो चीज़ यहाँ पे आपकी है वही यहाँ पर भी है, और ये थोड़े थोड़े समय पर आपका रिफ्रेश भी होता रहेगा, तो आप इसको as per your need configure कर सकते हैं। तो बस यही है। तो सबसे पहले इसका आप चेंज कर देंगे password and login password, IP address सब कुछ। तो मैं इसको setup करके कोई इसकी मैं पर्सनल यूज़ या WIFI चलाने के लिए नहीं लिया हूँ, तो इसको कोई भी सिक्योरिटी इनेबल करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। आप setup करिए और कोई भी डाउट होता है तो ज़रूर पूछेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.